Welcome to CA Guru ji classes dot com. Income tax portal पे दो नए चेंजेस एक्टिव हुए हैं और आप सभी को पता है ITR फाइल करने की लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट जुलाई। तो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक ITR भरनी है, इसलिए कोई भी नया चेंज अगर होगा तो वो आपको ज़रूर इम्पैक्ट करेगा। और ये नए चेंजेस आए हैं twenty six A S and A I S. तो बढ़ते हैं वीडियो के अगले पार्ट पर और जानते हैं क्या नए चेंजेस एक्टिव हुए हैं। रुको ज़रा, सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक कर लो। Income tax portal पे हुए चेंजेस को समझने के लिए मैंने ओपन किया है income tax dot G O V dot in और जो चेंजेस एक्टिव हुए हैं वो आपको लॉगिन करने के बाद दिखेंगे। तो मैं यहाँ पर एक यूज़र का अकाउंट लॉगिन कर लेती हूँ। तो पहला चेंज डिस्कस कर रहे हैं हुआ है आपके AIS में। जी हाँ, एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट एक और नया चेंज एक्टिव हुआ है। मैं इस पर क्लिक कर रही हूँ, प्रोसीड बटन पे क्लिक कर रही हूँ, मैं नए पेज पर आ गई हूँ। तो अब देखिए आपका डाउनलोड करने का option A I S and T I S को फाइनेंशियल ईयर 22-23 का यहाँ पर अवेलेबल करा दिया गया और इसके ऊपर लिखा भी है न्यू। तो A I S and T I S अब आपको इसके अंदर जाके डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, यहीं से आपको ऑप्शन मिल रही है। आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपसे आपको क्या डाउनलोड करना पूछा जा रहा है। AIS करना है पीडीएफ डाउनलोड, AIS का जेएसएन डाउनलोड करना है AIS यूटिलिटी को यूज़ करने के लिए, या टीआईएस का पीडीएफ आपको डाउनलोड करना है। तो जो भी आपको डाउनलोड करना है बस डाउनलोड बटन पे क्लिक कर ले, नीचे आपकी फाइल डाउनलोड हो जाएगी जैसे कि इस केस में हो गई है। और ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, पासवर्ड यहाँ पे लिखा है। इस फाइल को ओपन करने के लिए आपको पैन डालना है लोअर केस, साथ ही अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है और आपका AIS आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो अब यहाँ पर बहुत ही शॉर्टकट दे दिया है AIS and TIS को डाउनलोड करने के लिए। पहले हमें क्या करना होता था, यहाँ AIS टैब में जाना होता था, तब हमारे पास ऑप्शन आती थी AIS या TIS को डाउनलोड करने की। तो अब आप लोग AIS को मिस ना करें, अपने AIS के बेस पर ही अपनी ITR फाइल करें, क्योंकि AIS में आपकी बहुत सारे इनकम रिपोर्ट होती है, इसीलिए आपको यहाँ पे ऑप्शन दे दी गई है अपने AIS को डाउनलोड करने। AIS का आपको पहला चेंज मैंने बता दिया। अब मैं फिर से आ गई हूँ Income Tax portal पे। यहाँ पे ई फाइल में अब आपको एक ऑप्शन मिलती है 26AS की, इस पर आप क्लिक करिए, कन्फर्म पे क्लिक कर दीजिए, I agree करके प्रोसीड कर दीजिए, व्यू करिए अपने टैक्स क्रेडिट स्टेटमेंट को और आप यहाँ से सिलेक्ट करिए असेसमेंट ईयर 23-24 और व्यू एस HTML करके व्यू डाउनलोड पे क्लिक कर लें। तो अब आपने 26AS में आप देखेंगे करंट स्टेटस ऑफ पैन, आपको अपने पैन का स्टेटस दिखेगा एक्टिव एंड इनऑपरेटिव या ऑपरेटिव। अगर आपने पैन आधार लिंक नहीं किया है तो आपके पैन का स्टेटस यहाँ पे इनऑपरेटिव दिखेगा, और अगर पैन इनऑपरेटिव है तो आप अपनी ITR तब तक फाइल नहीं कर पाओगे जब तक आपका पैन एक्टिव ना हो जाए, आप पैन और आधार को लिंक ना कर दो। पैन आधार को कैसे लिंक करना है, अब 30 जून की डेट तो जा चुकी है, वो वीडियोस देखनी है तो मैंने आई बटन पे भी लिंक कर दी है, डिस्क्रिप्शन में भी दे दी है, फर्स्ट कमेंट में भी दे दी है। पर अपने पैन आधार को लिंक ज़रूर करें अगर आपका पैन स्टेटस यहाँ पे इनऑपरेटिव दिख रहा है और उसे ऑपरेटिव होने में भी थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। तो Income Tax portal पे ये जो दो नए चेंजेस एक्टिव हुए हैं ये सभी टैक्स पेयर्स के लिए बड़े इंपॉर्टेंट एंड रिलीवेंट है, क्योंकि थर्टी फर्स्ट जुलाई लास्ट डेट है ITR को भरने की, और ITR को आपने twenty six A S and A I S check करे बिना बिल्कुल भी नहीं भरना है।
चाहे आपका TDS कटा है नहीं कटा है, चाहे आपके AIS और 26AS में कुछ ना आए, फिर भी एक बार इनको ज़रूर चेक करना। मैं आपको हमेशा यही सजेस्ट करती हूँ। ITRs कैसे फाइल करनी है, ITR 1 and ITR 4, वो वीडियोस भी मैंने डिस्क्रिप्शन एंड फर्स्ट कमेंट में और आई बटन पे दे दी है। अब मैं आपको ले आई हूँ हमारी website CA Guru ji classes dot com पर। यहाँ हमारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो हमने ये नई website लॉन्च करी है 4 जुलाई को और 11 जुलाई तक इस पे ऑफर दे रहे हैं हम 10% डिस्काउंट का। और इस website पर अब आपको हमारे जितने भी कोर्सेज मिल रहे हैं उन पे आपको मिलेगी लाइफ टाइम वैलिडिटी। तो यही सबसे ज़्यादा हमारे यूज़र चाहते थे, life time validity and life time support. तो सभी कोर्सेज आपको यहाँ हमने with life time validity provide कर दिए हैं, नाइन नाइन सी को छोड़ के ये लिमिटेड लिमिटेड पीरियड के लिए अवेलेबल है। अदरवाइज सभी कोर्सेज लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ हैं और उसी के हिसाब से यहाँ पे प्राइसेस दिए गए हैं। कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं? कंपनी आप फॉर्म करना चाहते हो तो ये कोर्स अवेलेबल है। Accounting, प्रो लेवल की Accounting अगर आपको सीख-, सीखनी है ना, प्रो अकाउंटेंट बनना है तो हमारा कोर्स लें विद टेली प्राइम। इसमें सारी Accounting प्लस ऑटोमेशन भी सिखाया गया है। TDS एंड TCS अलग से ही कंसल्टेंसी का फील्ड है, तो अगर आप TDS एंड TCS में अपनी खुद की प्रैक्टिस शुरू करना चाहते हैं या TDS की रिटर्न सीखना चाहते हैं, करेक्शन सीखना चाहते हैं, तो ये कोर्स लें। Automation of balance sheet, balance sheet आप बनाते हो, ट्रायल से आप उसे एक्सेल में एक्सपोर्ट करते हो और then उसके बेस पर फिर बैलेंस शीट में एक एक फिगर को लिंक करते हो। ओपनिंग क्लोजिंग मिलाने में अपने स्टाफ का बहुत सारा टाइम डिवोट करते हो। और फ्यूचर है चैट जीपीटी जैसी ऑटोमेशन का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज़माना है, तो क्यों ना आप भी अपना टाइम सेव करें। और हमने सिखाया आपको ऑटोमेट करना बैलेंस शीट को। चाहे आपका क्लाइंट आपके सामने रोज़ आकर बैठ जाए, आप 5 ही मिनट में उसे बैलेंस शीट दे दोगे और चाहे कितने भी आप रिविजन्स कर लो अपने ट्रायल में, सारे चेंजेस आपकी बैलेंस शीट में भी एक ही मिनट में हो जाएंगे। इसका बेनिफिट लें। GST अगर आपको सीखना है प्रैक्टिकली तो पूरा कोर्स प्रैक्टिकली और अपडेटेड आपके लिए अवेलेबल है। Income tax return filing का सीजन है, income tax plus income tax returns plus TDS and TCS सारा हमारे इस कॉम्बो में अवेलेबल है, आप इसका बेनिफिट लें। अगर आप रिकॉन्सिलेशन सीखना चाहते हैं GST के, तो रिकॉन्सिलेशन का कोर्स, दो कोर्स हमने अवेलेबल करा रखे हैं, इसमें थ्री बी भी इंक्लूड है, इसमें टू बी का रिकॉन्सिलेशन है। नाइन नाइन सी आप सीखना चाहते हैं 22-23 का, वो हमने अवेलेबल करा दिया। इस कोर्स की वैलिडिटी लिमिटेड रहेगी और सभी की वैलिडिटी जो है वो है, अ, अनलिमिटेड पीरियड के लिए, life time validity. MSME registration government का फोकस है, ज़्यादा ज़्यादा बिजनेस खुद को एमएसएमई में रजिस्टर करें। और अगर आपको सिर्फ TDS ऑन प्रॉपर्टी सीखना है तो वो कोर्स भी हमने यहाँ अवेलेबल करा रखा है। जिस भी कोर्स में आप इंटरेस्टेड हैं उसे बाय करें। तो यहाँ पे सिंगल सिंगल कोर्सेज तो अवेलेबल ही है। कुछ पर्सन होते हैं कि मुझे Accounting भी सीखना है, मुझे Income Tax भी सीखना है, GST भी सीखना है, तो यहाँ बंडल्ड कोर्सेज पे आप क्लिक करें, आपको हमारे हर तरह के कॉम्बो यहाँ पे अवेलेबल दिखेंगे। और कॉम्बोज पे वैसे भी प्राइस कम हो जाता है, वैसे भी आपकी सेविंग होती है, और इसके अलावा एक्स्ट्रा 10% ऑफर सिर्फ 11 जुलाई तक अभी आपके लिए अवेलेबल है। 11 जुलाई के बाद हम सभी कोर्सेज के प्राइस इंक्रीज कर देंगे, क्योंकि ये लॉन्च ऑफर था तो अभी हमने कोर्सेज के प्राइस कम कर रखे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पर्सन इनका बेनिफिट ले सकें।
और आप जब भी हमसे कांटेक्ट करना चाहें तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, आपको हमारा नंबर, ईमेल आईडी सभी दिखेंगी, आप वहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और आपको कैसे हमारे कोर्सेज में एनरोल करना है, कैसे सारी प्रोसेस होगी, होम पेज पर आइए, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ये वीडियो मिलेगी, आप इसको वॉच कर लेना। This will help you to enroll in our courses. Thank you so much for watching. Bye bye.